बिल्कुल होटल स्टाइल Peanut Masala आज हम बनाकर तैयार करेंगे। तो भुनी हुई मूंगफली के साथ कैसे आप बना सकते हैं बिल्कुल होटल रेस्टोरेंट जैसा Peanut Masala. तो Peanut Masala सभी को अच्छा लगता है। जब भी हम होटल वगैरह में जाते हैं ना तो Peanut Masala अक्सर से हम ऑर्डर करते हैं और सोचते हैं कि इसको घर में कैसे बनाया जाए। तो आज वही रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो इस वीडियो को आप पूरा देखें, बिल्कुल एंड देखें, एंड तक देखें, तभी आपको समझ में आएगा। यहाँ पर देखिए हमने लिए एक कप के करीब कच्ची मूंगफली के दाने। इसके बाद में इसमें थोड़ा सा तेल ऐड करना और कढ़ाई में इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर हम भून लेंगे। इनको बहुत अच्छे से हमें भूनना है जब तक कि इनमें से चटकने की जो आवाज़ है वो आना बिल्कुल बंद नहीं हो जाती, कलर चेंज नहीं हो जाता और साथ ही जो मूंगफली है ना हल्का हल्का फटने नहीं लगती। तो ऐसा नहीं है कि भुनने के बाद में हर मूंगफली का दाना फटने लगेगा, लेकिन मैक्सिमम मूंगफली का जो मुंह है, जो दाना है, वो थोड़ा सा फटा हुआ आपको दिखेगा। इसका मतलब है ये एक साइन भी होता है कि हमारी मूंगफली अच्छे से भुन चुकी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मूंगफली का कलर चेंज हो गया है और कलर भी चेंज हो गया है, साथ साथ पूरे किचन में अच्छी सी खुशबू आने लगी है। और ये जो मूंगफली है ना इसका दाना थोड़ा थोड़ा फटने लगा है। मैं आपको इसको पास से दिखाती हूँ। ये देखिए थोड़े से क्रैक्स आना इसमें शुरू हो गए हैं। तो इसको हम एक से दो मिनट और भून लेते हैं और इसके बाद में हम इसको बाहर निकाल लेंगे, क्योंकि ये मूंगफली हमारी भूनकर तैयार हो चुकी है। आप चाहें तो सारी की सारी मूंगफली को ना किसी छलनी में भी डाल सकते हो ताकि इसके अंदर जो भी एक्स्ट्रा ऑयल हो वो सारा की सारा निकल जाए, या फिर इस तरीके से थोड़ा सा चलनी को किनारे पर कढ़ाई के रोक कर आप इसका ऑयल हटा सकते हो और सारी मूंगफली को ठंडा कर लेना। इसके बाद में हम इससे चाट बनाएंगे। तो मूंगफली को हमने ठंडा कर लिया था, इसको हम एक मिक्सिंग बोल में ट्रांसफर कर लेते हैं। और पहले से ही मैंने सब्जियां काट कर रखी हुई हैं जो भी मुझे डालनी है, तो एक एक करके मैं आपको बताऊंगी कि आप इसमें क्या-क्या ऐड कर सकते हो। जैसे आप इसमें प्याज डाल सकते हो, एक बिल्कुल बारीक कटा हुआ प्याज डाल लेना। प्याज नहीं खाते हो तो स्किप कर देना। इसके साथ ही खीरा डाल सकते हो, खीरे का सीजन है, छोटा-छोटा काट कर डालना। मैंने बिना छीले ही छोटा-छोटा काट कर डाला है, आप चाहो तो छील कर भी डाल सकते हो। और एक टमाटर मैंने डाला है छोटा-छोटा, साथ ही यहाँ पर आधी गाजर को भी कद्दूकस करके या छोटा-छोटा काट कर डाल लें। गाजर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद है तो स्किप कर सकते हो। दो से तीन हरी मिर्च डाल लेना बिल्कुल बारीक काट कर। इसके साथ ही यहाँ पर हरा धनिया खूब सारा डालना। अच्छे से आपको सबसे पहले सारी चीजों को मिक्स करना है। बहुत सारे लोगों को ना जैसे गाजर पसंद नहीं आती तो गाजर आप स्किप कर सकते हो। जैसे मुझे पसंद है और थोड़ी कलरफुल सा हो जाता है तो इसलिए मैंने गाजर ऐड की है। जैसे गाजर तो हम सैलेड वगैरह में भी खाते हैं, इसलिए मैंने इसमें डाल दी है। आप चाहो तो कद्दूकस करके भी इसमें डाल सकते हो। अब इसमें मसाले वगैरह हम मिलाएंगे, तो जैसे इसमें नमक है, काली मिर्च है, सफ़ेद नमक, काला नमक, चाट मसाला, ये सारी चीज़ें हम एक एक करके इसमें ऐड करेंगे।
तो ऑलरेडी हमारा जो सैलेड है बहुत ही ज़्यादा कलरफुल लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा यमी लग रहा है। तो अब इसको और भी ज़्यादा यमी बनाने के लिए हम इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो सबसे पहले तो सादा सफ़ेद नमक डाल लें, मैंने आधी छोटी चम्मच डाला है। इसके साथ ही आधी छोटी चम्मच मैंने इसमें ऐड किया है चाट मसाला पाउडर। ये मैंने घर पर बनाया था, आप रेसिपी चेकआउट कर सकते हो मेरे चैनल पर। साथ ही यहाँ पर काला नमक थोड़ा सा मैंने ऐड किया है, इसका टेस्ट भी चाट में बहुत ज़रूरी है डालना। और साथ ही देखिए थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर डालिएगा, एक चौथाई चम्मच के करीब। थोड़ा सा भुना जीरे का पाउडर आप डाल सकते हो तो इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा सा इसमें जाएगा और साथ ही इसमें जाएगा आधा नींबू का रस, तो इसके बीज हटाकर हम इसमें ऐड कर देंगे। और ये सैलेड आप जब भी बनाओ ना तो खाने से पहले, तुरंत पहले बनाना और तुरंत ही आप इसको खाना है। ऐसा नहीं आप करना है आपको कि आपने बनाकर रख लिया और आराम से आप इसको दो घंटे बाद खा रहे हो, क्योंकि अगर आप ऐसा करोगे ना कि आप इसको बनाने के घंटे दो घंटे बाद खाओगे ना तो फिर ये सैलेड सौगी हो जाता है। तो देखिए बातों बातों में सारे स्पाइसेस को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और बहुत ही अच्छा लगता है सैलेड, क्योंकि जो peanut होती है, मूंगफली होती है, हमने इसको भूना था तो ये काफ़ी क्रंची सी लगती है। और जो सैलेड है इसमें हमने ऐड किया है तो वो भी बहुत कलरफुल है, मसाले भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं जो भी हमने ऐड किए हैं। तो एक खट्टा चटपटा स्पाइसी सा सैलेड हमारा peanut masala या फिर पीनट चाट आप बोल सकते हो बनकर बिल्कुल तैयार है। और आप इसको शाम की चाय के साथ एंजॉय कर सकते हो, कॉफ़ी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, या फिर इसको आप साइड डिश के फॉर्म में या सैलेड के फॉर्म में भी आप इसको ले सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान सी रेसिपी है और फटाफट से बनने वाली है। पाँच मिनट में आप इसको बनाकर रेडी कर सकते हो। बिल्कुल होटल स्टाइल हमने इसको बनाया है। एक बार आप इसको बनाकर ज़रूर देखना और कैसी लगी रेसिपी हमें लिखकर ज़रूर बताइएगा। मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching. Bye.